आप सभी प्यारे बच्चों को राधे राधे, नमस्कार। स्टार आईक्यू यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। मेरा नाम है सुनील और लेके हाजिर हूं आप सभी प्यारे बच्चों के लिए आप सभी की फेवरेट क्लास मुझे कौन रोकेगा। एक Special Class है जो कि HCS यानी कि हरियाणा सिविल सर्विस एग्जाम और बाकी तमाम वो हरियाणा के पेपर जिनमें हरियाणा gk का स्टैटिक पार्ट पूछा जाता है, उन सभी के लिए मददगार क्लास आप सभी के लिए शुरू की गई है। सर आज ये क्लास जो है वो दूसरे फॉर्मेट में नहीं है, यानी कि व्हाइट बोर्ड या लाइव वाले फॉर्मेट में नहीं है। तो हाँ प्यारे बच्चों, ये क्लास आज रिकॉर्डेड है। इसका रीजन इतना सा है आपका कि जो मैंने कल आपको क्लास पढ़ाई थी जिसमें आपका टॉपिक था कि हरियाणा को जानने के इतिहास के स्रोत क्या है, हिस्ट्री के सोर्सेस कौन-कौन से हैं, जिसमें से मैंने आपको मेन मेन टॉपिक या मेन मेन जो चीजें थी वो आपको समझाने की कोशिश की। लेकिन ऐसा मुझे भी प्रतीत हुआ और शायद आपको तो लगता ही होगा कि कल जो टॉपिक हमने पढ़ा था या हरियाणा को जानने के ऐतिहासिक स्रोत जो हैं आपके जो सोर्सेस है, ये वाला टॉपिक बेसिकली 70% जो है वो क्रैमिंग टॉपिक कहिएगा आप लोग, क्योंकि इसमें समझने वाले फैक्ट्स कम थे, मतलब सीधी सीधी बातें हैं, डायरेक्ट टू द पॉइंट बात है। अभी हाँ कोई मोक्सिम निकाय ग्रंथ है, बस ठीक है, दिव्य वेदांत ग्रंथ है, शतपथ ब्राह्मण है, वामन पुराण है, मतलब ऐसी फिक्स फिक्स चीजें हैं आपकी। तो इसके लिए हो सकता है आप लोगों ने साथ के साथ कल नोट्स तो बना ही लिए होंगे। अगर जिस बच्चे ने नहीं बनाए तो उन सभी बच्चों के लिए आज की क्लास जो है एक पीडीएफ फॉर्म में आपको मिल जाएगी। एज यूजुअल कहां मिलेगी, अपना टेलीग्राम चैनल आप सभी को पता ही है, क्या नाम है इसका, स्टार आईक्यू पीडीएफ, ठीक है, स्टार आईक्यू पीडीएफ। कुछ क्लासेस है जो आप लोगों को अगर जरूरत पड़ी तो मैं ऐसे भी, वैसे ये क्लासेस कल वाली क्लासेस का एक रिवीजन पार्ट होगा तो आपको थोड़ा सा जल्दी जल्दी समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। और अगर आपको कल वाली चीज समझ में आ गई है तो भले ही आप ना भी देखें, वो आपकी चॉइस पे बात है, ठीक है, लेकिन उसका रिविजन टाइप का होगा। मैं तो चाहता हूं कि आप थोड़ा सा इसको मैं पढ़ा इसलिए रहा हूं ताकि आप खुद जब इस पीडीएफ को पढ़ो तो ताकि जल्दी से आपको चीजें समझ में आ जाए। तो कल हमने क्या पढ़ा था प्यारे बच्चों, प्राचीन हरियाणा के इतिहास के स्रोत जाने थे हम लोगों ने, ठीक है। हरियाणा का इतिहास जाना था। क्या होता है हरियाणा का इतिहास, जहां जिस क्षेत्र में हम लोग रह रहे हैं उस क्षेत्र का अध्ययन करना है। तो अध्ययन करने के लिए क्या चाहिए हमें, उसकी लोकेशन का पता होना चाहिए और उसके बारे में उसका जितना भी टेम्परेचर वगैरह है, उसकी प्राकृतिक अवस्था कैसी है, इन सभी चीजों के बारे में हमें पहले से पता होना चाहिए या हमें समझ में आनी ही चाहिए। अब हरियाणा के इतिहास को पहले जाना जाए यानी कि हिस्ट्री के बारे में जाना जाए तो हमें बहुत सारी चीजों से सोर्सेस मिलते हैं। जो जनरली मैंने कल आपको पढ़ाया था उसी टॉपिक का आज ये डेप्थ होगा थोड़ा सा, क्योंकि मैंने कहा ना हम हरियाणा सिविल सर्विस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो कोशिश करूंगा मैं जितना हो सके, मैंने आपको कल भी कहा था जितना बचा खुचा होगा मैं कल वाले टॉपिक में आपको करवा दूंगा, ठीक है। फिर भी कुछ बच जाता है तो आगे धीरे धीरे मैं एमसीक्यू वगैरह का पार्ट लेके आऊंगा तो उसमें करवा दूंगा। मैं कोशिश करूंगा प्यारे बच्चों की आपका पेपर तक आपका चीजें जो है छूट ना पाए। फिर भी कोई एक दो चीजें रह जाती है तो आप हाइपर ना होइएगा, मुझसे आप पर्सनली बात करिएगा और मैं आपको वो भी शेयर कर दूंगा। ये देखो हम सभी मिलके कुछ अच्छा करने की कोशिश करेंगे। मैं ये नहीं कह रहा मैं भगवान हूं, भगवान कोई होता ही नहीं है, बस मैं एक साधारण इंसान हूं और आप सभी का के लिए कोशिश कर रहा हूं, प्रयास कर रहा हूं प्यारे बच्चों। तो क्या बात बताऊं, कल मैंने आपको बताई थी कि दो टाइप के आपके सोर्सेस होते हैं। एक सोर्सेस कौन सा होता है आपका, मैंने बताया साहित्यिक यानी कि लिटरेरी सोर्सेस हमने पढ़े थे, एक हमने पढ़े थे आर्कियोलॉजिक यानी कि पुरातात्विक स्रोत पढ़े थे। हाँ, इसके अलावा भी कुछ हो सकते हैं, जैसे हरियाणा के इतिहास के स्रोत में हरियाणा का इतिहास पढ़ लेते हैं, मध्यकालीन हरियाणा का इतिहास पढ़ लेते हैं, आधुनिक हरियाणा का इतिहास पढ़ लेते हैं। ये वो टॉपिक है जिन्हें हम लोग आगे जैसे जैसे हमारी क्लासेस बढ़ती रहेंगी वैसे वैसे इन्हें हम लोग विस्तार से जानते ही रहेंगे, ठीक है। साहित्यिक स्रोत कल हमने पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो एक पुरातात्विक पढ़ा था हमने, एक आज एक नई चीज और जोड़ देते हैं हम लोग, आधुनिक यानी कि मॉडर्न सोर्सेस भी हो सकते हैं हरियाणा के इतिहास को जानने के लिए। अब साहित्यिक स्रोत की बात करते हैं हम लोग, यानी कि लिटरेरी सोर्सेस की बात करते हैं। इस क्लास को देखने से पहले मैं चाहता हूं आप पार्ट नंबर थ्री जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। सभी के सभी बच्चे जो है पार्ट नंबर थ्री था, फोर था, वो फोर था आई थिंक सो, हाँ पार्ट नंबर फोर जो है आपका वो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको ये क्लास थोड़ी जल्दी समझ में आए। तो क्या बता रहा हूं मैं कि साहित्यिक सामग्री कई प्रकार की है, जिसको हम मोटे तौर पे दो भागों में भारतीय स्रोत और विदेशी स्रोत में बांट सकते हैं। अब ये कहना ये चाह रहा है हमें कि लिटरेरी सोर्सेज तो बहुत ज्यादा है। लिटरेरी सोर्सेज का मतलब देखो कितने सारे ग्रंथ है जिनका अंदाजा ही नहीं है, लेकिन इसको थोड़ा सा जो कैटेगराइज किया जाए तो ज्यादा आसान होगा। सर कौन कौन सी कैटेगरी करें? एक कैटेगरी है हमारी भारतीय स्रोत की यानी कि इंडियन सोर्सेस, और एक कैटेगरी है विदेशी स्रोत की यानी कि जो आपके फॉरेन सोर्सेस है उनके बारे में। दो कैटेगरी हम लोगों ने तोड़ ली। अब सर यहाँ पे एक भारतीय स्रोत है, इसको अगर जाने तो देखिएगा धार्मिक ग्रंथ, हमारा भारत में धार्मिक ग्रंथ जैसे ऋग्वेद हुआ आपका, या हमारा वामन पुराण हुआ, या हमारा मत्स्य पुराण हुआ, शतपथ ब्राह्मण हुआ, मनुस्मृति हुई, अथर्ववेद हुआ, बौद्ध जैन धर्म के ग्रंथ हुए, ये सारे धार्मिक ग्रंथ ही हैं तो ना हमारे, ठीक है। और ऐतिहासिक ग्रंथ भी हैं, ब्राह्मण है, वैदिक धर्म है, महाभारत है, और उसके बाद का संस्कृत साहित्य जैसे हमने अष्टाध्यायी वगैरह के बारे में बात की, जैन है, बौद्ध है, ये सारे के सारे ऐतिहासिक ग्रंथों के अंदर आते हैं। मैं यहाँ पर लिखी हुई सारी एक एक लाइन, एक एक शब्दों का मतलब आपको बताता चलूंगा बच्चों। तो ब्राह्मण और वैदिक धर्म ग्रंथ जैसे लगभग सभी इतिहासकार इस बात से सहमत है कि अधिकांश वैदिक साहित्य जैसे वेद, ब्राह्मण, उपनिषद आदि की रचना हरियाणा ही प्रदेश में हुई है। तो एक छोटा सा सवाल आपके लिए यहां से बन सकता है, ये लाइन, ये वर्डिंग आपको शायद हो सकता है मजबूत करे आपकी जीके को बढ़ाने में कि हरियाणा के अंदर वेद जो है वो वेदों का उत्पन्न भी हरियाणा से, ब्राह्मण जो है, उपनिषद जो है, उपनिषद का मतलब क्या होता है? उप मतलब होता है पास, निषद मतलब होता है बैठना, तो कोई पास बैठ के, ठीक है।
आपको मैं नचिकेता बालक वगैरह वो, ठीक है, ये कई सारे उपनिषद, जैसे मुंडको उपनिषद है आपका, जिससे हमारा सत्यमेव जयते लिया गया है। हिस्ट्री की पर्टिकुलर क्लास एक दो ऑलरेडी मैंने डाल रखी है इसके ऊपर, और कुछ आगे और भी पढ़ा दूंगा ताकि समझ में आ जाए ये चीज़ें आपको। तो ज़्यादातर लोग मानते हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा या हमारा इतिहास भी ऐसा नहीं कह रहा, ये हंड्रेड परसेंट ये बात है कि वेद हरियाणा में ही बने हैं, ब्राह्मण उपनिषद ये सारी चीज़ें हरियाणा में बनी, ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं है, ठीक है। ब्राह्मणों की उत्पत्ति भी बहुत सारे लोग ऐसे मानते हैं कि शुरुआत में हरियाणा से ही हुई है या इसी प्रदेश से हुई है, इतिहासकार ज्यादातर मानते हैं ये। तो हो सकता है आपको ये लगभग वाला वर्ड डाल के पेपर में कहीं ना कहीं पूछ ले। अतः इन ग्रंथों में हरियाणा के भौगोलिक, आर्थिक, ऐतिहासिक और सामाजिक जानकारी भी मिलती है। अब अगर ये हरियाणा में बने हैं तो जाहिर सी बात है हरियाणा की भौगोलिक जानकारी, जैसे मैंने आपको कल समझाया भी था, एक दृष्टदती नदी और एक आपको सरस्वती नदी, उन दोनों के बीच का क्षेत्र, और ये वाला श्लोक भी आपको मैंने पार्ट नंबर थ्री के अंदर समझाया था। मनुस्मृति के अंदर एक श्लोक लिखा हुआ है और श्लोक के अकॉर्डिंग ये लिया गया है आपका। आर्थिक, ठीक है भाई, किस टाइप का व्यापार वगैरह, जैसे कल हम पढ़ रहे थे घोड़े वगैरह के व्यापार के लिए भी जगह जानी जाती है हरियाणा के अंदर ही, पेहोवा मैं आपको जैसे पढ़ा रहा था। ऐतिहासिक चीजों के बारे में, ठीक है, जैसे आपके मिथाथल हुआ, बन्नावाली हुए, तो ये सारी चीजें, इनकी जानकारी, सामाजिक मतलब लोग कैसे रहते होंगे, इन सभी की जानकारियां इन्हीं ग्रंथों से ही मिलती है हमें। अब जैसे मैं बात कर रहा हूं हमारा एक धार्मिक ग्रंथ जो बहुत ही अच्छी बात है ऋग्वेद, और ऋग्वेद का मैंने आपको एक श्लोक के साथ बताया, आठवां मंडल बताया, आठवें मंडल का पच्चीसवां श्लोक की बाईसवीं ऋचा के अंदर एक श्लोक है और उसके अंदर लिखा हुआ है हरियाणा का नाम क्या है, रजत हरियाणा नाम दिया गया है। और सबसे प्राचीन ग्रंथ यूं कहिएगा आप लोग, और सबसे प्राचीन ग्रंथों में से नाम जो है सबसे पुराना नाम भी यही आया आपका, रजत हरियाणा। अब ये नाम तो एक अंदाजे के हिसाब से था, क्योंकि ये ऐसा तो था नहीं कोई भी फिक्स है, हमने मान लिया क्योंकि हरियाणा आज का नाम है, उस जमाने में भी हरियाणा लिखा था, तो कहीं ना कहीं लिंक खा रहा था। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे विद्वान ये बात कह देते कि भी हाँ ठीक ठाक है, हमने मान लिया, पक्की बात तो क्या कहें है कि नहीं है, कैसे कह सकते हैं हम। लेकिन हाँ, जहां हरियाणा की वास्तविक पहचान हुई थी वो नाम आगे आता है आपकी मनुस्मृति के अंदर, ठीक है। और मनुस्मृति कह दीजिएगा आप लोग, या आप अथर्ववेद के भी सोर्सेस रहे हैं वहां पे ही। और नदियां आपको मैंने बता ही दी, दृष्टदती और सब ये सरस्वती नदी, और इन्हीं दोनों के बीच का क्षेत्र कौन सा था आपका, यही क्षेत्र था आपका हरियाणा वाला। इसको ब्रह्मा की उत्तरवेदी कहा गया है, इसे आर्यवर्त कहा गया है, या इसे आप लोग ब्रह्मा के नाम से भी पुकारा गया है, या यूं कह सकते हो हरियाणा की भौगोलिक जगह जो है पहली बार बताई गई है यहीं पे ही, ठीक है। और इन्हीं नदियों के तटों पर वैदिक साहित्य की भी रचना हुई है। तो एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीज है कि वेद व्यास ने वेद की रचना की है, वेदों को लिखा है, तो किस नदी के तट पे, सरस्वती नदी के तट पे, ठीक है। इन्हीं नदियों के तट पे जो हुई है, इन्हीं साहित्यिक या इन वैदिक साहित्य की रचना हुई है आपकी।
अब भारत ऋग्वेद में भारत नामक कबीले का उल्लेख भी किया गया है, ठीक है। ये देखो हमारे पूरे भारत का भी जिक्र मिलता है तो वेदों से ही मिल रहा है, जो इस काल में सरस्वती और यमुना नदियों के बीच में रहता था। अब वो भारत नाम का कबीला जो था ना, वो कहाँ रहता था? एक साइड सरस्वती, एक साइड यमुना, इनके बीच में रहने वाला कबीला था। ऋग्वेद में हरियाणा कुछ स्थानों का वर्णन किया गया है जिसमें शरण्यवर्त जो है वो एक मुख्य है, ठीक है, ये मुख्य कर देना आप लोग, जिसमें शरण्यवर्त जो है एक मुख्य पहचान वाला क्षेत्र दिया है। अच्छा, कनिंघम में इसकी पहचान कुरुक्षेत्र के आधुनिक विशाल तालाब से करते हैं, ठीक है। कनिंघम ने कनिंघम ने क्या किया, इनकी पहचान कुरुक्षेत्र के आधुनिक विशाल तालाब से की गई है, ठीक है। ये साहित्यिक स्रोत है आपके, ठीक है। मनुस्मृति बच्चों कल हमने पढ़ा था, क्या कहा था? ब्रह्मा नाम, ब्रह्मा की उत्तरवेदी, ब्रह्मावर्त प्रदेश, ठीक है, ये नाम दिए गए, नदियों के बीच का क्षेत्र इसी वजह से, ठीक है। और पहली बार हरियाणा की पहचान और भौगोलिक स्थिति भी। उसके बाद हमने पढ़ा था प्यारे बच्चों महाभारत को पढ़ा था। महाभारत को पंचम वेद कहा था, याद करो, जय संहिता कहा था, दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य कहा था हम लोगों ने। और महाभारत काल में हरियाणा का नाम क्या पड़ा? बहुधान्यक प्रदेश नाम पड़ा इसका। लेखन कार्य, अब महाभारत का लेखन कार्य देखो वास्तविक किया था वेदव्यास ने, ठीक है, लेकिन सहयोग किसका था या प्रेरणा किसकी थी? श्री गणेश भगवान की थी, ठीक है। सरस्वती नदी के किनारे किया था, 900 ईसा पूर्व से 950 ईसा पूर्व में जो है इसका आपका सारा का सारा क्या हुआ है, आपका लेखन कार्य पूरा हुआ था, या वेद आपका महाभारत का काल था ये, ठीक है, ये महाभारत का काल था, सॉरी, ठीक है, महाभारत का काल था 900 से 950 ईसा पूर्व वाला। महाभारत का युद्ध कितने समय तक चला था? 18 दिन तक युद्ध चला था महाभारत काल का, ये बात भी याद रखिएगा आप लोग। इसी महाभारत में नकुल हरियाणा का रोहतक जीतकर सिरसा गया था, ये वाली बात भी बताई जाती है यहाँ पे। बताई सतपथ ब्राह्मण के बारे में बताई, ठीक है। अब सतपथ ब्राह्मण ग्रंथ के बारे में ये बात है कि इस ग्रंथ में बताया गया है कि प्राचीन काल में हरियाणा क्षेत्र में रहने वाले कुरुओं का शासन था, जिसके नाम पर जो है कुरुक्षेत्र पड़ा है आपका, ठीक है, जिसके नाम पे कुरुक्षेत्र पड़ा। अब ये कुरुओं का क्षेत्र अगर आपसे पूछा जाए किस ग्रंथ में बताया गया, तो सतपथ ब्राह्मण में बताया गया। महाभारत और उसके बाद का संस्कृत साहित्य जो है ये सतपथ ब्राह्मण के अंदर ही बताया गया है आपका। महाभारत का युद्ध कुरुक्षेत्र में हुआ था और गीता का उपदेश भी कुरुक्षेत्र में ही दिया गया था। और महाभारत में हरियाणा को क्या नाम से पुकारा गया? बहुधान्यक। बहु का मतलब क्या बताया मैंने आपको? बहु का मतलब होता है आपका ज्यादा, या घर में बहुएं आती है वो वाली बहू नहीं, ठीक है। और धान्य का मतलब क्या होता है आपका? अन्न, ठीक है। और हरियाणा का वो यही क्षेत्र था जहां पे सबसे पहले आपका जो है 48 कोस भूमि खोद के अन्न उत्पन्न किया गया और द्वैत वन के अंदर आगे आएगी वो बात बताता हूं।
इसी महाकाव्य में नकुल दिग्विजयम शीर्षक के तहत हरियाणा का वर्णन है, ठीक है, हरियाणा का रोहतक का वर्णन है, जिसमें नकुल के रोहतक पर आक्रमण के बारे में विस्तार से दिया गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट बात है आपके लिए, पेपर में जरूर पूछी जाती है। मैंने कल आपको संस्कृत के श्लोक से समझाया था कि इस महाकाव्य के अंदर नकुल दिग्विजयम शीर्षक के साथ में एक रोहतक का वर्णन, रोहतक को जीता और रोहतक को जीत के सिरसा गए थे। यहाँ पे भगवान कार्तिकेय की पूजा होती थी, ठीक है, पूज्य देवता माने जाते थे और नकुल को भीषण युद्ध का सामना करना पड़ा था इस प्रदेश के निवासियों के साथ में नकुल को, ठीक है। वामन पुराण अगला हमारा है वामन पुराण। वामन का मतलब होता है नाटा, भगवान विष्णु का ही एक अवतार था जिसमें छोटे बच्चे बन के आए थे ये, ठीक है। इसी वामन पुराण में हरियाणा की नदियों का वर्णन है सारा का सारा। और इसी कोई कुरु जंगल, ठीक है, ये गुरु नहीं है, कुरु लिख लेना, ठीक है, कुरु जंगल कहा गया है, इसे याद रखिएगा आप लोग। इसमें सात जंगलों का भी है, सातों तो आप याद करें ना करें, लेकिन द्वैतवन जरूर याद करें, जिसमें कुरुओं ने 48 कोस भूमि को खोद के कृषि कार्य शुरू किया और यही 48 कोस वर्तमान का कुरुक्षेत्र कहलाता है आपका, ये भी बात आप याद रखिएगा। उसके बाद प्यारे बच्चों जैन साहित्य था। जैन साहित्य में आपका भद्रबाहु या मथाकोश या कथाकोश, इसे अलग-अलग लिखा होता है। इन्हीं ग्रंथों के बारे में जानकारियां सारी मिलती है हमें। भद्रबाहु ने कल्प सूत्र की रचना की थी, आपको याद होगा कल्प सूत्र, जिसमें 24 के 24 तीर्थंकरों की जो है वो जीवनी भी लिखी गई है आपकी। जैन संत जिन वल्लभ सूरी, साथ में इनके थे कौन से, हरिभद्र सूरी, ये भी उल्लेख मिलता है। और इस प्रदेश में जैन धर्म को पुनर्जीवित करने का श्रेय किसको जाता है, साधु जिन वल्लभ को ही जाता है, ठीक है, या जिन वल्लभ सूरी को ही जाता है, ठीक है, जो कि यहाँ पे ही रहते थे। मतलब जैन धर्म को जगाने के लिए, जैन धर्म का प्रचार प्रसार करने में जो बहुत ज्यादा सहयोग रहा है वो जिन वल्लभ सूरी, उनके साथ में थे हरिभद्र सूरी थे। अच्छा, उसके अलावा जो है सामदेव, सोमदेव के यश तिलिप चंपू और पुष्प पुष्पदंत जसहर के दोनों ग्रंथों से भी पता चलता है कि हरियाणा पशुधन से परिपूर्ण था। ये दो ग्रंथ आपके थोड़े से यहाँ पे नए हैं, याद कर लेना आप लोग। क्या है कि यस्ती, यस्ती चलक चंपू और एक है पुष्पदंत जसहर, इनमें हरियाणा का पशुधन, अगर आपसे पूछा जाए जैन के कौन से ऐसे ग्रंथ है जहां से पशुधन के बारे में बताए, तो आप इनके याद कर सकते हैं नाम भी। अच्छा, अग्रोहा के जैन कवि लोहाचार्य, ये भी कल जिक्र हुआ था, ने अग्रोहा में सबसे पहले जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया था। अगर आपसे पूछा जाए कि अग्रोहा के अंदर सबसे पहले जैन धर्म का प्रचार प्रसार किसने किया, जैन कवि लोहाचार्य ने किया था। जैन मूर्तियां हरियाणा में कहां कहां से मिली थी सर? तो अस्थल बोहर रोहतक से मिली थी, रानीला चरखी दादरी से मिली थी। दादरी मैंने आपको कहा था ये दादुर, दादुर जो होता है एक मेंढक को बोलते हैं संस्कृत में, इसी वजह से इसका नाम दादरी पड़ा। ये एक कथा के अनुसार है, बाकी इसके और बहुत सारे भी रीजन हैं। और हांसी से भी जैन की मूर्तियां जो है मिलती, मिली ही थी।
अगला कंसेप्ट था हमारा बौद्ध धर्म का। अब दिव्य वेदांत ग्रंथ से हमें यह पता लगता है कि उत्तर पश्चिम भारत में अग्रोहा और रोहतक आते थे और यहाँ पे बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार बहुत ज्यादा था आपका। तो मैंने आपको ये चीज समझाई थी कि बौद्ध धर्म में दिव्य वेदांत ग्रंथ था और इसकी अगर माने तो रोहतक और अग्रोहा ये दो क्षेत्र जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट। एक मोक्षिम निकाय मैंने आपको बताया था जिसके अंदर आपका जो है गुरुग्राम के धनकोट के अंदर जो है रथपत नाम के जो व्यक्ति थे, शिष्य थे महात्मा बुद्ध के, उनको उपदेश के बारे में बताया गया है। और धनकोट को हम लोग कुरुक्षेत्र के समकालीन भी बताते हैं, ठीक है। अच्छा, पंच पंच पंपच सूदनी है, ठीक है, ये पंच सूदिन भी कई जगह लिखा होता है लेकिन इसका एक नाम पंपच सूदनी ज्यादातर सही रहता है। नामक ग्रंथ के अध्ययन से हमें ये पता लगा कि महात्मा बुद्ध द्वारा हरियाणा की बहुत सारी जगहों की यात्रा की गई थी। समझा था ना कल हम लोगों ने, ये आपकी क्लास रिवीजन की है प्यारे बच्चों, इसको बस देख रहे हो तो आपका एक टाइप से रिवीजन ही हो रहा है। अच्छा, उसके बाद में जो है आपका चुलुवग से पता लगा है क्या, अग्रोहा सबसे ज्यादा शक्तिशाली केंद्र था, ठीक है। नाम छोटे मोटे बदल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, कई किताबों में कुछ ऐसा लिखा है, कई किताबों में जैसे मैंने कल आपको लिखा वैसा थोड़ा बहुत फर्क आता है। मैंने आपको कल भी कहा था जिसमें आप थोड़ा परेशान मत होइएगा। एक मंजूश्री मूल कल्प था, इसमें जो है कल्प ग्रंथ में श्रीकंठ जनपद के अंतर्गत आने वाला स्थानेश्वर स्थान जो है आपका, ठीक है, स्थानेश्वर का बारे में पता लगा जो राजा हर्षवर्धन जहां पे रहते थे, ठीक है, राजा हर्षवर्धन के बारे में हम आगे पढ़ेंगे तो उन सभी के बारे में मंजूश्री कल्प के अंदर जो है पता लगा है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आगे देखिएगा, कल मैंने आपको मोक्षिम निकाय बताया था, इसका एक नाम कहीं ना कहीं हमें मंजूम निकाय ग्रंथ भी मिलता है, तो आप इसमें परेशान मत होइएगा, वो एक ही बात है, ठीक है। मैंने कहा ना ये थोड़ा सा नाम टेढ़े मेढ़े किताबों में पेपर में लिख देते हैं, बात उतनी सी है, जैसे निकाय निकाय है, कई जगह मोक्षिम कई जगह मंजूम है, तो प्लीज परेशान मत होइएगा आप लोग। और वो धनकोट जिला गुरुग्राम वाला मैंने बता दिया, रथपात नामक एक शिष्य को महात्मा बुद्ध ने उपदेश दिया था यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं हम लोग तो ऐतिहासिक ग्रंथों की बात करते हैं हम लोग थोड़े से और। तो कल्हण की राजतरंगिणी से हरियाणा के राजनीतिक इतिहास पर काफी प्रकाश पड़ता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज कि कल्हण की राज राजतरंगिणी से या हरियाणा का राजनीतिक इतिहास कहां से मिला हमें, कल्हण की राजतरंगिणी से। कश्मीर के राजा ललितादित्य मुक्तापिंड ने यहां के राजा को हरा के यमुना से कालका तक का सारा प्रदेश अपने अधीन किया था। तो दो क्वेश्चन इस वाली स्लाइड में आपको मिल गए, क्या कि हरियाणा का राजनीतिक इतिहास कहां से मिला, कल्हण की राजतरंगिणी से मिला। दूसरा क्वेश्चन आपका ये मिलता है कि यमुना से कालका तक का क्षेत्र जो है वो किसने जीता, राजा ललितादित्य मुक्तापिंड ने जीता। किसको, कहां के राजा थे, ये राजा थे कश्मीर के राजा थे आपके, ठीक है।
उसके बाद आगे आता है हमारा यूनानी लेखक के बारे में बात करते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखो एरियन ने इस क्षेत्र की आर्थिक और राजनीतिक अवस्था पर प्रकाश डाला। इसके विवरण से ये ज्ञात होता है कि यहाँ के लोग बहुत ही अच्छे थे, इसमें युद्ध लड़ने में बहुत बहादुर थे, प्रशासन पद्धति बहुत अच्छी थी, न्याय विशेषता जो थी बहुत ज्यादा थी। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि हरियाणा के न्याय व्यवस्था के बारे में, हरियाणा के प्रशासन व्यवस्था के बारे में ये कहां से पता लगा हमें? तो ये यूनानी लेखकों के द्वारा, एरियन के द्वारा पता लगा है। चीनी लेखक क्या कहते हैं? तो हेनसांग जो है, हेनसांग हर्ष के समय हरियाणा में आया था और उन्होंने यहाँ तीन स्थान थानेश्वर, सुग और गोकंठ गोहाना का भ्रमण किया था, ठीक है। और उसने श्रीकंठ राज्य और उसकी राजधानी स्थानेश्वर का बहुत ही सुंदर वर्णन किया हुआ है। इसके अनुसार श्रीकंठ के लोग जादुई कला में निपुण थे, अधिकतर लोग ब्राह्मण धर्म को मानने वाले थे। इनको हम लोग आगे पढ़ेंगे और डिटेल से और टॉपिक में पढ़ेंगे, तब राजा वगैरह करवाऊंगा तब मैं आपको बता ही दूंगा, ये तो कहानी के रूप में समझाऊंगा। फिलहाल आपको मैं सिर्फ सोर्सेस बता रहा हूँ। चीनी लेखकों का सोर्स, सोर्स कहाँ से आपका हेनसांग वाला है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य जो रहे हैं, ठीक है, विक्रमादित्य द्वितीय के शासनकाल में चीनी यात्री फाहियान भारत आया और अपनी पुस्तक में फोकोकी में उसने हरियाणा की संस्कृति का उल्लेख किया है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। इसमें क्या याद करना है आपको कि चीनी यात्री कौन से थे जिसने अपनी किताब के अंदर हरियाणा की संस्कृति का उल्लेख किया, तो चीनी यात्री का नाम है फाहियान। किसके समय में आए? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय के काल में आए। किताब का नाम क्या था? फोकोकी था, ठीक है। तो ये सारे नाम आपको याद रखने ही पड़ेंगे और तो कोई इसका इलाज है नहीं। चलिए जी, दूसरे सोर्सेस हमारे हैं बेटा अब हमारे पुरातात्विक स्रोत यानी कि आर्कियोलॉजिक। अब देखो हरियाणा का क्षेत्र पुरातात्विक सामग्री के संबंध में बहुत ही ज्यादा बड़ा है, समृद्ध है और सर्वेक्षण करके इस क्षेत्र में अनेक पुरातत्व स्थल है, आदि काल से लेके मध्य काल तक रहे हैं, ठीक है। बहुत सारे क्षेत्र मिले हैं, बहुत सारी सामग्री मिली है और 2400 ईसा पूर्व से भी प्राचीन चीजें जो हैं वो हमें यहाँ पे मिली है, जिसमें सिक्के हैं, अभिलेख हैं, मूर्तियां हैं, कई सारी चीजें हैं। जैसे कल हमने एक पढ़ा था अशोक का टोपरा अभिलेख, वर्तमान में यमुनानगर में है और हरियाणा कभी मौर्य साम्राज्य का भाग था, इससे ये पता लगा। और हरियाणा से प्राप्त अभिलेखों में टोपरा, ठीक है, टोपरा अभिलेख स्तंभ जो है ये सबसे प्राचीन माना जाता है। और यह स्तंभ सम्राट अशोक के समय का ही है, जिस उस समय पे आ, सात अभिलेख खड़े हुए थे, जिसमें से लिपि ब्राह्मी तथा भाषा संस्कृत है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि हरियाणा में मौर्यों का उल्लेख मिलता है किस अभिलेख से? टोपरा से। वर्तमान में कहाँ पे? यमुनानगर ऑप्शन में ना हो तो अंबाला लगा सकते हो आप। इसे बाद में क्या हुआ, फिरोज शाह तुगलक ने इसे यमुना नदी के रास्ते दिल्ली ले गया। पहले ये अंबाला में था, वर्तमान में यमुनानगर तो बता ही दिया।
एक तो शाम अभिलेख पढ़ा था, इस अभिलेख में तीसरी और चौथी सदी का उल्लेख है, धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व बताया गया हरियाणा का। और जहां पे एक आचार्य सोमश्रात जो है इसके बारे में भी जिक्र है, जिन्होंने दो तालाब बनाए थे और एक मंदिर बनाने का उल्लेख भी मिलता है यहाँ पे। हिसार का स्तंभ लेख की बात करें तो चौथी पांचवी सदी के लेख में तीर्थ यात्रियों के नाम है, जिसमें यह ज्ञात होता है कि जिस स्थान से यह अभिलेख था वह कभी तीर्थ स्थान था। अगर आपसे पूछा जाए हरियाणा के तीर्थों के बारे में जानकारी या हरियाणा के तीर्थ यात्रियों के बारे में जानकारी कहां से मिली, हिसार के स्तंभ लेख से मिली। अच्छा, अग्रोहा से जो है हिसार के अंदर ही अग्रोहा पड़ता है, अग्रोहा से टेमलेट नाम का स्रोत प्राप्त हुआ जिस पर नी पा पा मा गा रे सा, ठीक है, या आप इसे सा रे गा मा पा धा नी सा, ठीक है, इस पर ये जो आधे अंकित है ना ये वाले मिले थे आपके, जैसे सात सुरों वाले होते हैं ना, उसमें से नी पा पा आ, सा रे गा मा पा धा नी धा होना चाहिए, ठीक है, ये धा नी, ठीक है, धा नी सा, ठीक है, ये वाले सात सुर मिले थे। और यह संगीत के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण पुरातात्विक स्रोत था। तो एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हरियाणा में संगीत के इतिहास का सबसे पुरातात्विक स्रोत कौन सा था, सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा था या संगीत से संबंधित कौन सा था, तो जिक्र क्या रहेगा आपका, अग्रोहा ही रहना चाहिए, ठीक है बच्चा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, सोनीपत का ताम्र पत्र लेख क्या है। अब राजा हर्षवर्धन की जानकारी मिलती है, हर्षवर्धन शैव धर्म से थे, बाद में उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया, ये जानकारी मिलती है सोनीपत के ताम्र ताम्रपत्र लेख से, ठीक है। और क्या मिलती है, सभी राजाओं के वंशों के बारे में, राजाओं की उपाधियों के बारे में, वो किस तरीके से धर्म के मार्ग का, धर्म का उन्हें ज्ञान प्राप्त था, ये शैव धर्म को मानने वाले थे या किस धर्म को जो है उपासक थे, जैसे सूर्य के उपासक थे या चंद्रमा के थे या कैसा कैसा धर्म मानते थे, तो मतलब पूरे राजा के काल के बारे में सोनीपत के ताम्रपत्र अभिलेख में लिखा हुआ है। अच्छा, हम जिक्र करते हैं प्रतिहार काल के अभिलेख की। अब देखो प्रतिहार काल का अभिलेख जो है ना, यहां से आपको दो व्यक्तियों के बारे में या दो राजाओं का मेन उल्लेख मिलेगा, जिसमें से एक आपका मैंने बताया था राजा भोज। राजा भोज के दो अभिलेख थे, एक था पेहवा का, एक था सिरसा का। अरे एक है महेंद्रपाल, इनका एक ही था पेहवा का, ठीक है। पेहवा को हरियाणा का गया भी कहा करते हैं। राजा भोज के जितने भी ये अभिलेख थे ना आपके, इन्हीं अभिलेखों से हमें ये मिला है कि हरियाणा के अंदर प्राचीन समय में व्यापार और संस्कृति का प्रमुख केंद्र रहा था। और सिरसा से ये पता लगा कि हरियाणा के अंदर जो है तोमर वंश की वंशावली जो है वो बहुत ही फेमस थी, या तोमर वंश की वंशावली के बारे में हमें पता लगा है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है महेंद्रपाल वाला, कि अगर आपसे पूछा जाए कि हरियाणा में तोमर वंश की वंशावली से कहां से पता लगा, तो महेंद्रपाल के एक अभिलेख से जो कि पेहवा से प्राप्त हुआ है। राजा भोज के कितने हैं, दो हैं, एक पेहवा एक सिरसा। अच्छा, प्राचीन काल में कौन सा क्षेत्र था, तो ये घोड़ों के व्यापार के लिए बहुत ही ज्यादा फेमस केंद्र था, ये भी बात आपको याद रखनी है।
इसके अलावा घोड़ों के व्यापार वगैरह की तो मैंने आपको बता ही दिया। और एक दिन में घोड़े बेचने के लिए एकत्रित होते थे, मेला वगैरह लगता था यहाँ पे, जिसमें सारे देश के घोड़ों के व्यापारी घोड़े खरीदने और बेचने के लिए आया करते थे इस जगह पे। दिल्ली अभिलेख की बात करते हैं, या इसे पालम बावली अभिलेख भी कहते हैं, शिवालिक अभिलेख भी कहते हैं, स्तंग लेख भी इसे कहा जाता है। इस पे जो है आपका 1328 खुदा हुआ जो है वो मिला था। और यहाँ पे जो है आपका चाहमान राजा विग्रहराज फोर्थ ने तोमरों को पराजित किया था, इस लेख से ही हमें ये पता लगता है। और हरियाणा को धरती का स्वर्ग भी कहा गया है, वो इसी के अंदर कहा गया था, ठीक है। हांसी से पृथ्वीराज चौहान के बारे में हमें पता लगा था, ठीक है, ये भी बात आप याद रखिएगा। हरियाणा में चाहमान शासक की जानकारी मिली थी, ठीक है। और पृथ्वीराज जो है उसने अपने चाचा विल्लन को हांसी का कार्यभार सौंपा था, और ताकि हांसी को मुस्लिम आक्रमणकारी से बचाया जा सके। हांसी से जितने भी प्राप्त अभिलेख है वो इसी के महत्व के बारे में जानकारी देते हैं, तो ये विल्लन वाली बात आपको याद रख लेनी है अलग से। पालम बावली वाला मैंने आपको बता ही दिया, दिल्ली संग्रहालय वगैरह, ठीक है, ये तो बात समझा ही दी मैंने आपको पहले ही। सिक्कों की बात और कर लेते हैं थोड़ी सी हम लोग लास्ट में कि हरियाणा प्रदेश के विभिन्न इलाकों से हमें सिक्के तथा सिक्के ढालने के सांचे मिले। ये सभी हरियाणा के राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक इतिहास ही बताते हैं। हरियाणा में सबसे पहले कौन से सिक्के मिले थे? हरियाणा में सबसे पहले मिले थे पंचमार्ग सिक्के मिले थे, पंचमार्ग सिक्के मिले थे। इसके बाद मिले थे अगाध और योध्य गणराज्यों के सिक्के मिले थे। खोखराकोट रोहतक से योध्य सिक्के, योध्यकालीन सिक्के मिले थे, सैकड़ों सांचे मिले थे, बहुत ज्यादा यहाँ पे। तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे योद्धों की राजधानी रही होगी। टकसाल, टकसाल का मतलब ये होता है कि जो सिक्के ढालने के काम आते हैं, सांचे जो होते हैं उन्हीं को टकसाल बोलते हैं। तो बहुत सारी चीजें यहीं से मिली हमें। इंडो ग्रीक के सिक्कों की बात करते हैं हम लोग, तो हरियाणा के बहुत सारे पुरास्थलों से इंडो ग्रीक के सिक्के मिले हैं, जिनमें लगभग खोखरा कोट पे ज्यादातर मिले हैं, आधे से ज्यादा तो, ठीक है ही। तो खोखरा कोट ऐसा माना जाता है कि इंडो ग्रीक का, का ही आपका क्षेत्र रहा होगा, ठीक है। और दूसरी बात है कुषाणों के सिक्के मिथाथल भिवानी के अंदर पड़ता है, यहां से 27 स्वर्ण सिक्कों को छोड़ के हरियाणा से प्राप्त कुषाण शासकों के सभी सिक्के तांबे के ही हैं। और के अलावा जो है आपका कनिष्क का एक सिक्के सांचे खाकरा खोखरा कोट और नौरंगाबाद से मिले हैं हमें, ठीक है। और के अलावा गुप्त शासक जैसे समुद्रगुप्त के ही सिक्के मिले हैं, बाकियों के नहीं मिले हैं इतने, ठीक है। और जगाधरी तथा मित्ताथल से भी प्राप्त हुए हैं। समुद्रगुप्त में सोने के सिक्के सबसे ज्यादा बार चलाने का एक रिवाज था, ये बात भी हमें पता लगती है यहीं से ही। पुष्प भूतियों के अभी तक हरियाणा में कोई सिक्का नहीं है, पुष्यभूति सॉरी, ठीक है, ये पुष्यभूति है आपका, पुष्यभूति वंश का अभी तक जो है कोई भी हरियाणा का सिक्का नहीं मिला, हरियाणा से कोई सिक्का नहीं मिला है आपका, ठीक है।
अच्छा, प्रतिहार शासकों में किसके सिक्के मिले हैं सर? भोजदेव और विग्रहपाल के सिक्के मिले। कहां से मिले? खोखरा कोट से मिले। ये सारे क्वेश्चन लिखने हैं आपको। भोजदेव के सिक्के खोखरा कोट से, विग्रहपाल के कहां पे? खोखरा कोट से। प्रतिहार शासकों कहां पे? खोखरा कोट में, ठीक है। और उसके अलावा जो है हम लोग आगे बात करते हैं तो मोहरों की बात करते हैं। तो हरियाणा के खोखरा कोट, नौरंगाबाद, सुग तथा धौलपुर आदि स्थानों से हरियाणा में बहुत सारी मोहरें मिली हैं, ठीक है। इन मोहरों पे कुछ ना कुछ लिखा गया है, लेकिन आज तक इन्हें जो है हंड्रेड परसेंट कोई पढ़ नहीं पाया कि एक्चुअल में क्या क्या बात थी इन पे। मूर्तियां तो आपको मैंने पहले ही बता दी है, जो कि समाज की धार्मिक और आर्थिक सांस्कृतिक जीवन का ही हमें बताया था, जिसमें हमें कौन कौन सी मूर्तियां मिली है। शिव पार्वती की, एक मुखी लिंग की, गणेश जी की, महिषासुर की, ऐसी बहुत सारी मूर्तियां जो है हमें मिली है। और बौद्ध और जैन धर्म की तो हमें अनेकों अनेक मूर्तियां ही मिली है। भवन और स्मारक से भी पता लगता है हरियाणा का। तो गुर्जर प्रतिहार काल से कलायत में ईंटों से निर्मित दो दो मंदिरों को छोड़कर दुर्भाग्य से एक ही स्मारक जो है वो नहीं बचा, सारे के सारे टूट गए। फिर भी खुदाइयों से हमें बहुत सारे भवन, मंदिर, इन सभी के बारे में पता लगता है और इतिहास का थोड़ा थोड़ा ज्ञान भी प्राप्त होता है हमें। तो एक तो पूरा हुआ आपका साहित्यिक, दूसरा पूरा हुआ आपका कौन सा पुरातत्व, और तीसरा बचता है अब आपका आधुनिक, ठीक है। आधुनिक मतलब वर्तमान में जो इतिहासकार है वो खोज कर रहे हैं, अपनी किताबों, अपनी मैगजीन्स वगैरह में लिख रहे हैं, उससे हमें पता लगता है हरियाणा के इतिहास का। तो भी वो किस टाइप से हरियाणा कहीं रहा होगा। जैसे किताबों की बात करते हैं हम लोग, ठीक है, तो इनमें से भार्गव की the geography of Rigvedic India ये बहुत ही प्रसिद्ध है। इसके अध्ययन से हमें पता लगा कि ऋग्वैदिक आर्यों के जीवन के बारे में जो कि हरियाणा में रहते थे। तो एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, ठीक है। अच्छा जी, के अलावा जो है कनिंघम ने अपनी किताब में लिखी है आर्कियोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट, ठीक है, उसमें भी हरियाणा के बहुत सारे नगरों का उल्लेख मिला है। जे एन सरकार, इन्होंने लिखी है studies in the geography of ancient India. और कागे की है हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र, कीथ की है वैदिक इंडेक्स, बुद्ध प्रकाश की है politics and social movement of the people in ancient Punjab, R C Majumdar की है history and culture of history and culture of the people of India, culture है ये culture of the people of India. KC Yadav की किताब है हरियाणा का इतिहास, सांस्कृतिक भाग वन भी है। इन किताबों से अध्ययन से पता लगा कि हरियाणा का इतिहास, धार्मिक, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक सभी जानकारियां मिली। ये किताबें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार अपनी निगाहों से निकाल लेना आप लोग। फिर से दोबारा बता देता हूं आपको मैं कौन कौन सी किताब बताई मैंने। भार्गव की किताब कौन सी है, ज्योग्राफी ऑफ ऋग्वैदिक इंडिया, उसके बाद में कनिंघम की किताब आर्कियोलॉजिकल सर्वे रिपोर्ट्स, उसके अलावा जे एन सरकार की studies in geography of ancient India, Kage की हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र, किथ की वैदिक इंडेक्स, बुद्ध प्रकाश की politics and social movement of the people in ancient Punjab, RC Majumdar की history and culture of the people of India, KC Yadav की हरियाणा का इतिहास। ये सारी किताबें और के साथ में सांस्कृतिक भाग नंबर वन, इन्हीं से ही हरियाणा का पता हमें लगा है।
इनके अलावा तत्कालीन पंजाब सरकार द्वारा जिलों के इतिहास के बारे में लिखवाई गई बहुत किताब है, जैसे रोहतक, गुड़गांव और हिसार का इतिहास तारीखे झज्जर और अभीर कुल दीपिका में मिलता है। ये दोनों ही किताबें बहुत इंपॉर्टेंट है, अभीर कुल दीपिका और तारीखे झज्जर, ठीक है। इनका विशेष महत्व है, पंजाब तथा हरियाणा सरकार द्वारा प्रकाशित है ये, ठीक है। तो ये बात भी आप याद कर लेना, जिसमें आपका परगने और तहसीलें, सेटलमेंट रिपोर्ट, ये सारी की सारी लिखी गई है हरियाणा की। कुछ पत्रिकाओं से भी हमें हरियाणा का पता लगता है। हरियाणा शोध पत्रिका नामक एक पत्रिका है जो रेवाड़ी से प्रत्येक चार महीने पर प्रकाशित होती थी, उसमें भी पता लगा है हरियाणा की संस्कृति और हरियाणा के इतिहास के बारे में। इसके अलावा साल में दो बार प्रकाशित होने वाली शोध पत्रिका journal of Haryana studies, Kurukshetra university research journal of art and humanities, ये भी हरियाणा के विषय के बारे में ही छापते हैं। इंडियन आर्कियोलॉजी द रिव्यू, ये भी हमारे भारत के पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की तरफ से छापी जाती है, इसमें हरियाणा के इतिहास के बारे में बहुत सारी जानकारियां हमें मिल ही जाती है, ठीक है। तो इतना ही था प्यारे बच्चों आपका ये लेक्चर, इतना ही था आपका पूरा मेरा किया गया प्रयास आपको बताया गया, ठीक है। यकीनन आपको ये चीजें समझ में आई होगी, कुछ नया ही सीखने को मिला होगा। आप सभी का धन्यवाद। कल शाम को सात बजे प्लीज आप क्लास देखना मत भूलिएगा। किस लिए देखनी है हमें? कल शाम को सात बजे पूरे नौ महीने के हरियाणा के करंट अफेयर करवाऊंगा। रात को बारह बजे मेरा बर्थडे भी हो जाएगा, तो मुझे विश करिएगा, अच्छा भी लगेगा, ठीक है। लाइव रह के विश करेंगे तो। धन्यवाद भाई।